आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न है, मेंढक तथा मछली के बीच दो विभिन्नताएँ बताइए। तो चलिए जानते हैं। यहाँ पर इस तरफ हम लिखते हैं मेंढक, जबकि दूसरी तरफ हम लिखते हैं मछली। मेंढक जो कि आता है उभयचर वर्ग से, तो मेंढक किसका सदस्य है? मेंढक उभयचर वर्ग का सदस्य है, जबकि जो मछली है वह मत्स्य वर्ग का सदस्य होती है। तो ये मत्स्य वर्ग का सदस्य है। बात करते हैं इनकी विभिन्नताओं के बीच। यहाँ पर दो विभिन्नताएँ हमें देखनी है। तो पहली विभिन्नता जो मेंढक और मछली के बीच होगी वह होगी इनका शरीर। तो इनका शरीर, जैसा कि हम देखते हैं कि जो मेंढक होता है, मेंढक का शरीर किस प्रकार का होता है? तो मेंढक का शरीर सिर तथा धड़ में विभाजित होता है। सिर तथा धड़ होता है यहाँ पर। जबकि जो मछली होती है उसका शरीर किस प्रकार का होता है, चलें देखते हैं वो भी। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो मछली होती है उसके शरीर में सिर होता है, धड़ होता है और पूंछ होती है। तो सिर, धड़ तथा पूंछ में विभाजित शरीर होता है। उसके अतिरिक्त यहाँ पर जो मछली का शरीर होता है वह नौकाकार भी होता है। तो मछली का शरीर नौकाकार होता है। दूसरी चीज, मेंढक का हृदय। तो दूसरा जो हमारा विभिन्नता होगी वो होगा इनके हृदय। हृदय किस प्रकार का होता है मेंढक का? तो मेंढक का जो हृदय होता है उसमें तीन वेश्म पाए जाते हैं। तो मेंढक के हृदय में हम देखेंगे कि तीन वेश्म पाए जाएँगे। ये तीन वेश्म कौन से होंगे? तो तीन वेश्म होते हैं पहली बात। और ये तीन वेश्म कौन से होंगे? ये जो तीन वेश्म होंगे इसमें हम देखेंगे दो आलिंद होंगे। तो यहाँ पर जो तीन वेश्म हैं उनमें हम देखेंगे कि दो आलिंद होंगे और एक निलय होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि दो आलिंद तथा एक निलय होगा हृदय में। जबकि जो हमारा मत्स्य वर्ग है या मछलियां हैं, इनके हृदय में हम देखेंगे कि केवल दो ही वेश्म होंगे। तो केवल दो वेश्म है इनके हृदय में। ये दो वेश्म कौन से हैं? इन दो वेश्म में हम देखेंगे कि एक ऊपर की तरफ आलिंद पाया जाएगा, एक आलिंद होगा और एक ही यहाँ पर निलय भी होगा।
तो एक आलिंद और एक निलय पाया जाता है किसमें? मछलियों में। जो हमारी तीसरी विभिन्नता होगी वो कौन सी होगी? इनमें श्वसन किस प्रकार से होता है? तो ये जो मेंढक हैं, इनमें हम देखते हैं कि श्वसन होता है जब ये स्थल पर रहते हैं तो किस प्रकार से होता है? जब ये स्थल पर रहते हैं तो इनमें श्वसन होता है फेफड़ों की सहायता से, जबकि जब ये जल में रहते हैं तो इनमें श्वसन होता है इनकी नम त्वचा की सहायता से। तो इनमें त्वचा जो होती है वह नम पाई जाती है और नम त्वचा के माध्यम से यहाँ पर श्वसन होता है कब? जब ये रहते हैं जल में। तो इस प्रकार से इनमें श्वसन पाया जाता है। जबकि जो मत्स्य वर्ग होता है या मछलियां होती हैं, इनमें श्वसन पाया जाता है गिल दरारों के द्वारा। इनमें पाया जाता है गिल दरारों के द्वारा श्वसन। तो इस प्रकार से इनमें हम देखेंगे ये तीन विभिन्नताएं शरीर में, हृदय में और श्वसन में। इस प्रकार से और भी विभिन्नताएं इनके शरीरों में होती हैं। आशा करते हैं आपको प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।